अगर आप इस औषधि चूर्ण का कुछ दिन प्रयोग कर लेते हैं तो यह आपके शरीर में कैल्शियम की मात्रा को बढ़ा देता है। जिन्हें कैल्शियम के कारण पूरे बॉडी में दर्द होता है, जिनकी हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं या जिनका यूरिक एसिड बढ़ जाता है, जिससे पूरे बॉडी में दर्द के साथ साथ सूलिंग आ जाती है, घुटने में दर्द होता है, जोड़े में दर्द होता है, कमर दर्द, बात रोग होता है, तो उसको दूर करेगा। तो आइए जानते हैं इसको कैसे बनाना है। तो इस चूर्ण को बनाने के लिए आपको लेना है घोड़बच। इसे घोड़बच या गुड़बच के नाम से जानते हैं, पहचानते हैं। अगली औषधि आपको लेनी है पुष्कर मूल, जिसे पोखर मूल भी कहा जाता है। इसमें अगली औषधि लेनी है कत्था, जो खैर का सार तत्व है। अगली औषधि इसमें लेनी है लटजीरा, इसे औंगा या चिरचिटा की जड़ों के नाम से जाना जाता है, पहचाना जाता है। अगली औषधि आपको लेनी है कपूर कचरी, जो कि पंसारी के यहाँ से आराम से मिल जाती है। अगली औषधि आपको लेनी है मौल श्री की छाल या छिलका, इसमें प्रयोग करना है। अब आयुर्वेदिक नुस्खे में औषधियों की कितनी कितनी मात्रा लेनी है वो भी जान लेते हैं। तो घोड़बच आपको लेना है यहाँ पर 20 ग्राम, पोखर मूल लेना है आपको यहाँ पर 10 ग्राम और कत्था लेना आपको 10 ग्राम, लटजीरा ओंगा चिरचिटा की जड़ लेनी आपको 20 ग्राम, कपूर कचरी लेना आपको 10 ग्राम और मौल श्री की छाल लेना आपको 10 ग्राम। इन सभी औषधियों को बताए हुए मात्रा के अनुसार लेकर के आपको करना क्या है, इन सभी औषधियों को खरल मूसल में डाल देना, इमाम दस्ता जिसे कहते हैं, और इसको अच्छे से कुटाई करना है। इसको कूटते कूटते इसका बिल्कुल महीन चूरन फॉर्म बना लेना, बिल्कुल चूरन कर लेना है। फिर इस चूरन को एक बर्तन में कपड़ा लगा करके कपड़े में डालिए और हल्के हाथों से रगड़ करके कपड़ छन कर लीजिए। और कपड़ छन चूर्ण जो तैयार हो गया ना, तो इस प्रकार से आपको दिखने में लुक लगेगा। अब इस चूर्ण का खाना खाने के बाद आधी से एक चम्मच सुबह, आधी से एक चम्मच शाम को अगर सेवन करते हैं तो यह कैल्शियम की कमी को दूर करता है, हड्डियों की कमजोरी को दूर करता है, शरीर में बढ़े हुए यूरिक एसिड को ठीक करता है, जिस कारण से बॉडी में पेन, बॉडी में दर्द हो रहा है उसको ठीक करता है, जोड़ों के दर्द को, घुटनों के दर्द को, कमर दर्द को, साइटिका जैसी समस्या को ये दूर करता है। तो वीडियो अगर दोस्तों अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार।